हेलो फ्रेंस वेलकम टू माई न्यू वीडियो फ्रेंस बहुत सारे स्टूडेंस यह पूछ रहे थे आप जियोग्राफी प्रैक्टिकल कौन से पेपर में बनाते हो इस पेपर का नाम क्या है और क्या हमें इसी बड़े साइज के पेपर में बनाना होता है प्रैक्टिकल और फाइल कौन सा लेना है और यह प्रैक्टिकल फाइल कितना बड़ा होता है कहां मिलता है कितना प्राइस थीक है तो यह सारा आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा तो गाई सबसे पहले तो जोग्राफी की प्रैक्टिकल्स बनाने के लिए यह जरूरी नहीं है कि आप लोगों ठीक है हम लोग के college में guys ये जो बड़ा वाला practical seat होता है ठीक है ये practical seat में हम लोगों को बनाने के लिए बोला जाता है इसलिए हम लोग बनाते हैं otherwise हम लोग भी वो छोटा वाला practical seat में ही बनाते ए-4 size paper में और ये बड़ा वाला seat लेने के लिए लगाने के लिए हमें बड़ा वाला प्रैक्टिकल फाइल भी लेना पड़ता है तो आपके कॉलिज पर डिपेंड करता है कि आप लोगों कौन सा प्रैक्टिकल फाइल लेने के लिए बोला गया है तो हम लोग को यह बड़ा वाला प्रैक्टिकल सीट में बनाने के लिए बोला जाता है इसलिए हम लोग इस बोला जाता है प्रैक्टिकल जोग्रफी वाले स्टुनेंट को और यह जो अब बात करते हैं इनका प्राइज कितना है इसका प्राइज कितने में मिलता है कहां पर कॉंसे स्टेशनरी के दुकान में मिलेगा तो गाइज यह जो बड़ा वाला प्रैक्टिकल सीट है यह देखे यहाँ पे इसका प्राइज यहाँ पे लिखा हुआ है 68 रुपीज लेकिन आप लोगों को 50 रुपीज में यह पूरा पैकेट मिल जाएगा इसमें आप लोगों का जो है 24 पेजेज रहते हैं ठीक है यहाँ पे 48 लिखा हुआ है दोनों साइड को मिला करके जो जेनरले 24 पेजेज ही होते हैं ठीक है और इसके बाद यह प्रैक्टिकल फाइल यह बड़ा वाला जो प्रैक्टिकल फाइल है यह आप लोगों को 45 रुपीज में मिल जाएंगे किसी भी स्टेशनरी के दुकान पर तो इस तरह से आप लोगों को फिर अपना प्रैक्टिकल सारा बना करके प्रैक्टिकल फाइल में इस तरह से लगाना होता है यह य तरह से लगाना होगा और इसके बाद जो है आप लोगों को अपने प्रैक्टिकल से एक्जाम में सारे प्रैक्टिकल को चेक करवाना होगा यह देखे गाइस मेरा सारा वैरिफाइड है से मिस्टर वन से लेकर के सिक्स थक जितने भी प्रैक्टिकल्स है वो सारे मेरे पास और भी queries हो तो आप लोग comment किजेगा मैं आपका query solve करूंगा तो guys मिलते हैं अपने next वीडियो में till now bye bye